हाय फ्रेंड्स, तो अभी देखते हैं कि OBS studio को कैसे डाउनलोड करना है और कैसे उसको रन करना है और उसकी सेटिंग्स कैसे करनी है। तो यहाँ पे मैंने डाउनलोड किया हुआ है OBS studio already, लेकिन मैं आपको शुरू से बताऊंगा। आपको गूगल पे जाना है और लिंक पे टाइप करना है O B S project dot com। ये टाइप करने के बाद आपको O B S open broadcaster software का लिंक दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उसको जैसे ही आप क्लिक करते हो आपको OBS studio का पेज दिख जाएगा। उस पर तीन ऑप्शन के साथ आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। एक है विंडोज़, एक है एप्पल के लिए मैक ओ एस और एक है लिनक्स सॉफ्टवेयर के लिए। मेरा लैपटॉप विंडोज़ का है तो मैं विंडोज़ पे क्लिक करता हूँ। जैसे आप विंडोज़ पे क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और डाउनलोड होने के बाद आपको ऐसा मैसेज आएगा, thank you for downloading OBS studio, यानी आपका सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो गया है। अब डाउनलोड होने के बाद आपको यहाँ पे तीन डॉट दिख रहे हैं, इस पर क्लिक करना है, डाउनलोड में जाना है। डाउनलोड में आपका सॉफ्टवेयर रहेगा, वहाँ जाके आप उसको रन करना है। तो ये हो गई OBS studio को डाउनलोड करने की प्रोसेस। अब मैं आपको इसके फीचर्स बताऊंगा कि कैसे screen recording स्टार्ट करना है। ये मैंने ओपन कर लिया मेरा OBS studio software. अभी यहाँ पे आपको दो स्क्रीन दिख रहे होंगे, एक है सोर्सेस और एक है सीन्स। तो सिंपली आपको सोर्सेस पे जाना है, प्लस पे क्लिक करना है, यहाँ पे डिस्प्ले कैप्चर पे क्लिक करना है। आप जैसे ही डिस्प्ले कैप्चर पे क्लिक करेंगे आपको क्रिएट न्यू का ऑप्शन आएगा। मैंने ऑलरेडी किया हुआ है डिस्प्ले कैप्चर करण करके। आपको कुछ भी नाम डाल सकते, अपना नाम डाल के आप उसको क्रिएट कर सकते हैं। ओके पे क्लिक करना है, मैं अभी कैंसिल कर रहा हूँ। जैसे ऊपर क्लिक करोगे ओके पे, यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा वीडियो कैप्चर डिवाइस, यानी आपका screen recording शुरू हो जाएगा, यानी उसका सेटिंग हो जाएगा। नेक्स्ट आपको खुद का स्क्रीन यानी खुद को रिप्रेजेंट करना है। यहाँ पे दिख रहा होगा, मैं भी दिख रहा हूँ आपको बताते वक्त। तो उसको उसका सेटिंग करने के लिए आपको वीडियो कैप्चर डिवाइस पे जाना है। ये लिखा हुआ है डिस्प्ले कैप्चर डिवाइस पे ऑप्शन है यहाँ पे। तो उस पे जाके आपको क्रिएट न्यू अपना नाम डाल सकते हैं या फिर जो है वही रख सकते हैं और ओके पे क्लिक करना है। अभी मैंने कर दिया है तो मैं कैंसिल कर रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया आपको वीडियो कैप्चरिंग शुरू करने का और ख़ुद को पिक्चर में लाने का एक तरीका। अभी नेक्स्ट है आप कितने टाइम तक रिकॉर्ड करना चाहते हैं। यहाँ पे मैंने एक हज़ार सेकंड्स तक कर सकता हूँ मैं। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन है start trimming, stop recording. Start recording का ऑप्शन है यहाँ पे पहले स्टार्ट रिकॉर्डिंग का रहेगा, अभी स्टॉप रिकॉर्डिंग का है। तो मैं जैसे ही स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक करूँगा वो स्टार्ट हो जाएगा और जैसे ही स्टॉप करूँगा वो बंद हो जाएगा। नेक्स्ट है सेटिंग में जाना है आपको।
यहाँ पे आपको ऑडियो पे जाना है। ऑडियो पे कुछ कुछ यूट्यूबर्स को प्रॉब्लम ये होता है या फिर वीडियो रिकॉर्डर्स को कि स्पीकर जो है कंप्यूटर का उसके साथ भी रिकॉर्ड करते हैं, कुछ लोग हेडफोन्स के साथ भी रिकॉर्ड करते हैं। तो आपको सिंपली क्या करना है, दोनों को चूज़ करना है, जैसे स्पीकर और हेडफोन है, और आपको ओके क्लिक करना है। आप दोनों के साथ आप यूज़ कर सकते हो इसका, और ओके पे क्लिक करोगे तो उसका सेटिंग सेट हो जाएगा। सेकंड, फिर से आप सेटिंग में जाइए, वीडियो में जाइए। वीडियो में आपको कौन सा रिजोल्यूशन चाहिए, यहाँ पे हाई रिजोल्यूशन है, यहाँ पे एस्पेक्ट रेशियो है, आप चूज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से और उसको ओके करके आप अपना सेटिंग कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद हॉट कीज़ में एक ऑप्शन है start streaming and stop streaming. आपको रिकॉर्डिंग शुरू करना है, स्ट्रीमिंग करना है, तो मैंने यहाँ पे नम प्लस और नम माइनस के साथ रिकॉर्डिंग शुरू और बंद कर सकता हूँ। स्टार्ट रिकॉर्डिंग के लिए मैं नम का ज़ीरो टाइप कर लेता हूँ और स्टॉप रिकॉर्डिंग के लिए मैं नम, नंबर की, नंबर लॉक की है वो नम, नंबर की वन टाइप कर लेता हूँ। जब भी मैं, मुझे डायरेक्टली वीडियो स्टार्ट करना होगा रिकॉर्डिंग, तो मैं ज़ीरो पे क्लिक करूँगा और मुझे बंद करना होगा तो वन पे क्लिक करूँगा तो वो बंद हो जाएगा। आपको अप्लाई करना है और ओके कर देना है। इसके बाद आपका वीडियो रिकॉर्ड हुआ है, ये आपको कहाँ देखना है, फाइल में जाना है, शो रिकॉर्डिंग्स में जाना है। यहाँ पे जितने भी आपने वीडियोस बनाए हैं आपको दिखेंगे। इस तरह से आप screen recording कर सकते हैं, बहुत ही ईजी है। ये एप्लीकेशन बहुत ही पावरफुल है। ये तो मैंने सिर्फ आपको screen recording और डिस्प्ले कैप्चर कैसे करना है वो सिखाया। अगली वीडियो में मैं आपको इसके बहुत सारे फीचर्स बताऊंगा। तो अभी मैं इसको स्टॉप रिकॉर्डिंग कर देता हूँ और आप ये फिर आप मेरे चैनल पे वीडियो देख सकें।